तेजस्वी जी है कौन, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। उनके माँ बाप का अगर नाम निकाल दीजिए तो उनके पास है व्यक्ति क्या हजारों और लाखों लोगों को रोजगार देगा?
नौवीं है क्या?
उनको खुद मालूम है कि कितना पढ़ा लिखा होना चाहिए किसी को रोजगार देने के लिए, किसी को शिक्षक बनाने के लिए, किसी भी सरकारी जॉब में नौकरी देने के लिए उनको मालूमात है कि उसके लिए कितना पढ़ाई लिखाई होना चाहिए, डिग्री क्या होनी चाहिए, वो देंगे।
नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं sitamarhikiaawaj। मैं हूं आपके साथ आर एस कुमार। हमारे साथ भाजपा के दिग्गज नेता सौ bihar के कोषाध्यक्ष आशुतोष शंकर जी हैं। सबसे पहले sitamarhikiaawaj पर स्वागत है सर।
आपके चैनल के माध्यम से सभी सीतामढ़ी शिवहर वासियों को मेरा सादर प्रणाम।
bihar में कहा जा रहा था कि खेला होने वाला है, कई दिनों से जो विधायक है उनको अलग-अलग जगह पे रखा जा रहा था, तमाम खेला होने के बाद आप लोग ही खेला कर दिए, ये सब कैसे हुआ?
देखिए, आदरणीय प्रधानमंत्री के जी के द्वारा जो चलाए जा रहे जन कल्याणकारी योजनाएं हैं, उसके तहत यहाँ के भी जो हमारे जो जदयू के जो विधायक थे, गुट था, उन लोगों को भी रियलाइज हुआ कि वो गलत जगह वो लोग चले गए हैं। और 22 तारीख को भगवान राम की स्थापना होने के बाद अयोध्या में उन लोगों ने उनका आशीर्वाद उन लोगों को मिला और वो लोग हम लोग के साथ आ गए। और रही बात विधानसभा में जो आपने कल देखा कि किस तरीके से जो महागठबंधन खेमे के भी जो तीन विधायक हैं, तो जिस तरीके से हर आदमी का अपना अपना एक सोच होता है, कहीं ना कहीं उनको लगता है कि हम गलत जगह हैं, गलत नीति के साथ हैं, गलत विचारधारा के साथ हैं। तो कल उन लोगों को भी रियलाइज हुआ और तीनों लोगों ने आके एनडीए के साथ आ गए और उन लोगों ने सत्ता पक्ष के पक्ष में अपना मतदान दिया, तो उनका स्वागत है। और मैं यही कहूँगा आपके चैनल के माध्यम से कि भगवान श्री राम उनको आशीर्वाद अपना उन पे बनाए रखें।
अच्छा, अब तो सरकार में आ गए हैं, सरकार आपका बन गया, फ्लोर टेस्ट भी पास कर गए, क्या रणनीति होगा bihar को लेकर? क्योंकि bihar में भाजपा की आप लोग बात कर रहे थे कि सरकार आएगा, बहुत सारी चीज़ें होंगी, अब आप लोग का क्या रणनीति होगा?
देखिए, हमारी रणनीति तो तय है। जिस तरीके से पूरे देश में आदरणीय प्रधानमंत्री जी अपने सभी योजनाओं के तहत सभी क्षेत्रों में, चाहे वो रक्षा का क्षेत्र हो, शिक्षा का क्षेत्र हो, स्वास्थ्य का क्षेत्र हो या युवाओं को रोजगार देने का कार्य कर रहे हैं, उसी तरीके से bihar में भी जब 2020 में हम लोग जनता के पास गए थे, उनके आशीर्वाद से हमारी सरकार बनी थी यहाँ पे एनडीए की, तो हम लोगों का एक ही मुद्दा था कि इस bihar को विकसित करना, इस bihar को अगली पायदान तक लेके जाना, युवाओं को रोजगार देना, शिक्षा के क्षेत्र में नए स्कूल कॉलेज यहाँ पे खुले और इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़े, नई नई फैक्ट्रियाँ आए यहाँ पे और उस तरीके से काफ़ी काम हमारी 2020 की जो सरकार आई थी उसमें कर रहे थे। हम लोग के सभी मंत्री, चाहे वो स्वास्थ्य मंत्री आदरणीय मंगल पांडे जी हो, चाहे उस समय हम लोग के इंडस्ट्री मिनिस्टर आदरणीय शहनवाज हुसैन जी हो, चाहे हमारे पथ निर्माण मंत्री आदरणीय नितिन नवीन जी हो, सभी लोग हम लोग इस क्षेत्र में काम कर रहे थे। बीच में एक डेढ़ साल का अंतराल रहा, गैप रहा, वापस हम लोग फिर से आदरणीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा दिखाए गए रास्ते पे हमारे जो मंत्रीगण हैं, जो हम लोग के विधायकगण हैं, वो लोग अपने अपने क्षेत्रों में उसी रफ्तार से दुगुना तेजी से डबल इंजन की सरकार काम करेगी जनता के हित में।
अच्छा, तेजस्वी कह रहे हैं कि जो सत्रह साल था नीतीश कुमार का, उनका जो कार्यकाल सत्रह महीना का रहा, दोनों में आकलन किया जाएगा। बिहार में सबसे ज़्यादा रोजगार देने का रिकॉर्ड उनके कार्यकाल में हुआ है।
ये तेजस्वी जी है कौन, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। उनके माँ बाप का अगर नाम निकाल दीजिए तो उनके पास है क्या? नौवीं फेल व्यक्ति क्या हजारों और लाखों लोगों को रोजगार देगा? उनको खुद मालूम है कि कितना पढ़ा लिखा होना चाहिए किसी को रोजगार देने के लिए, किसी को शिक्षक बनाने के लिए, किसी भी सरकारी जॉब में नौकरी देने के लिए उनको मालूमात है कि उसके लिए कितना पढ़ाई लिखाई होना चाहिए, डिग्री क्या होनी चाहिए, वो देंगे। ये तो आदरणीय नीतीश कुमार जी का ये उनका हमेशा से सहयोग रहा है, ये उनकी सोच रही है कि बिहार के युवाओं को रोजगार देना है, अच्छी शिक्षा देना है, अच्छा स्वास्थ्य देना है, अच्छे इंफ्रास्ट्रक्चर देना है, तो ये ज़बरदस्ती है। अरे उनकी जब सरकार थी पंद्रह साल में, जब जंगल राज था, तो पूरा देश नहीं पूरे विदेश में भी लोग जानते हैं कि किस तरीके से उनके माँ पिताजी ने इस पूरे बिहार को जंगल राज में झंकोड़ दिया था। आए दिन लूट, बलात्कार, हत्याएं और अपराध होता था। और रही बात इनकी तेजस्वी जी की, तो मुख्यमंत्री के बेटा होने के कारण उनको पानी ढोने का काम जरूर मिला। वो जो बोलते हैं कि मैं बहुत अंतर्राष्ट्रीय स्तर का खिलाड़ी था, तो पानी ढोने का काम करते थे। लालू जी ने क्या किया है, सिर्फ आरक्षण के नाम पे अपने परिवार को बढ़ाया है। तो जंगल राज में वही किया, जब वो खुद मुख्यमंत्री थे तो बिहार की जनता का चारा घोटाला किया, उसमें वो जेल जाने का काम किए। जब वो जेल जा रहे थे तो अपनी पत्नी को उन्होंने मुख्यमंत्री बना दिया। मैं उनसे पूछना चाहता हूं आदरणीय लालू जी से कि पूरे यादव समाज में जिसके वोट बैंक से वो खुद मुख्यमंत्री बने, अपनी पत्नी को मुख्यमंत्री बनाया, अपने नौवीं फेल बेटे को उप मुख्यमंत्री बनाया, अपने बेटा जिसका क्रियाकलाप जग जाहिर है बारहवीं फेल, उसको उन्होंने मंत्री बनाया, बेटी को राज्यसभा बनाया, तो उनको अपने परिवार के अलावा किसी और यादव समाज में कोई नहीं दिख रहा क्या? बाकी के सारे यादव क्या घर बैठे हैं? वो लोग नहीं है उस लायक है कि वो लोग उस जगह पे जाके बैठे। दूसरी तरफ हमारी भारतीय जनता पार्टी यादवों को उचित सम्मान देने का काम कर रही है। आप देखिए हमारे पार्टी के जो वरिष्ठ नेता हैं आदरणीय नित्यानंद राय जी, यादव समाज से आते हैं और भारत सरकार का जो सबसे महत्वपूर्ण जो विभाग होता है गृह मंत्रालय, उसके गृह राज्य मंत्री हैं। हम लोग के भारत के, हम लोग के केंद्रीय मंत्री, पर्यावरण एवं वन मंत्री हरियाणा से आने वाले हम लोग के आदरणीय भूपेंद्र यादव जी, वो भी यादव समाज से आते हैं, उनको भी देखिए आज कितने ऊंचे पद पे हैं। और जब मुख्यमंत्री बनाने की बात आई तो मध्य प्रदेश से हम लोग के डॉक्टर मोहन यादव जी, जो सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे डॉक्टरेट हैं और बालावस्था से ही वो स्वयंसेवक रहे हैं, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के सदस्य रहे हैं और राष्ट्रवाद के विचारधारा से प्रभावित होकर उन्होंने इतना समय पार्टी में दिया और पार्टी ने उनको आज मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाया। तो ये तो यादव समाज को भी अब सोचना होगा कि वो lalu yadav जी जैसे या tejashwi yadav जी जैसे या tejpratap yadav जी जैसे ऐसे लोगों के साथ जाना पसंद करेंगे या भारतीय जनता पार्टी जो सभी समाज को सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास और सबका विश्वास, इसमें विश्वास रखता है, ऐसे पार्टी के साथ।